सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में नैतिक सिंगहानिया का किरदार निभागर जिस करन महरा ने काफी पॉपुलार्टी गेंगी शुरवात से ही विवादों से उनका काफी पुराना रिष्टा रहा है आज हम उनके विवादित लाइफ बात करेंगे जैसा कि आप जानते ही हैं उनके पतनी निशा रावल ने हाली में उनके खिलाव पुलिस कमप्लेंग किया और बताया कि मार पेट होती थी करन उन पर हाथ उठाते थे ऐसे में आज हम आपको बताना शाहिंगे हमारी इस रिपोर्ट में कि कई ऐसी वजह हैं जिसके कारण करन महरा को लेकर तमान तरह की बाते सामने आती रही हैं जिहां आपको बताना शाहिंगे हमारी इस रिपोर्ट में कैसे करन महरा का हीना खान के साथ बहुत ही बुरा जगड़ा हो चुका है ये कहा जाता है एक बार करन महरा ने स्टेटमेंट दिया था हीना खान को लेकर की बहुत ही जादा हाइपर हो जाती है हीना खान बल शादी से पहले बात है ये तब की जी हां करन महरा ने सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में काम करते हुए निशा रावल से शादे के हिना खान के अंस्क्रिन पती का उन्होंने किरदार निभाया था और इस दरान इनके भी छगड़े भी हुए थे मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो करन और हीना के बीच अच्छे क्विशन रियल लाइफ में नहीं रहे हैं एक इंटर्व्यू में साल 2016 में इन्होंने लाइक्स और डिसलाइक्स पर बात किया था जब उन्हों करन और हीना खान की बारे में बात ही जाए तो हीना खान बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाती है और आपको बता दे करन ने कहा था I go into my zone after I am done shooting my scenes if the two of us are doing a scene together then I will walk to her but otherwise I withdraw into my shell ये कहना था करन का उन्होंने कहा I don't get personal with anybody on the side we are not like best friends shooting out together we are we are record हीना खान ने भी statement दिये थे कि best friend नहीं है वो मेरा और वोंके साथ अच्छी बॉर्डिंग नहीं है जिस लाइक जिस्ता कुछ नहीं है लेकिन हाइपर होती है हीना ये कहना था करन महरा का लेकिन इसे उनके काम पर असर नहीं पड़ता है तो आपको बता दे कि हीना खान ने करन को लेकर आई इस तरह के बातों पर अपने जवाब दिया था करन के patience को कि काफी जादा उन्होंने कहा था उन्होंने कहा कि और भी जादा उन्हें उपन होने की जरूरत है नेक्श टाइम ये जुन से दुपतिक रिपोर्ट